Hello friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में आपको अंब्रेला स्कर्ट की कटिंग एंड स्टिचिंग करना बताऊंगी। सो देखिए फ्रेंड, इसमें कपड़ा जो यूज़ करूँगी वो लगभग ढाई मीटर के पास यूज़ करूँगी और मैंने अभी फैब्रिक को दो भागों में किया हुआ है, आप देख सकते हैं। मैंने लंबाई में इसे दो भागों में किया हुआ है। इस कपड़े का अर्थ जो है वो डेढ़ मीटर के पास है। ट्रायंगल शेप देते हुए हमें इसे चार भागों में करना है। तो आप किसी भी कॉर्नर को उठा सकते हैं, किसी एक कॉर्नर को उठाएंगे हम इस प्रकार से, जो आप चाहें उस कॉर्नर को उठा सकते हैं। और इस प्रकार से कॉर्नर को उठाते हुए हम इसे ट्रायंगल शेप देंगे। इस प्रकार से इसका ट्रायंगल शेप दे देंगे और ट्रायंगल शेप देते हुए हमें इसे चार भागों में कर लेना है। हमें अच्छे से ट्रायंगल शेप दे देना है। सो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, जिस प्रकार से मैंने आपको बताया था ट्रायंगल शेप देते हुए हमें इसे चार भागों में करना है, उसी अकॉर्डिंग मैंने चार भागों में कर लिया है। सो अब हमें क्या करना है फ्रेंड, हम कमर की लंबाई लेंगे। तो इसमें कमर की लंबाई जो ले रही हूँ मैं नौ इंच पर ले रही हूँ। ये कपड़ा जो है वो चार भागों में है। नौ इंच को हम चार भागों में डिवाइड करेंगे तो छत्तीस इंच होता है। इसमें टोटल कमर की लंबाई जो वो छत्तीस इंच पर है। जितने भी आपकी कमर की लंबाई हो उसको आप चार भागों में डिवाइड कर लीजिएगा और आधा आधा इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है जो हमारा सिलाई में आएगा। तो यहाँ पर जो मार्जिन लगाया है मैंने वो साढ़े नौ इंच पर लगाया है। आधा आधा इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है मार्जिन के लिए। तो दोनों कॉर्नरों में हमें साढ़े नौ इंच पर मार्जिन लगा देना है। तो हमें इस टेबल को कॉर्नर पर रख देना है और जो हमारा मार्जिन आया है कमर का साढ़े नौ इंच पर, उसे हमें इस प्रकार से घुमाते हुए यहाँ पर मार्जिन लगा देना है। इन दोनों मार्जिनों को एक दूसरे से अटैच कर देंगे इस प्रकार से। सो आप देख सकते हैं फ्रेंड, हमारा मार्जिन जो आया है वो साढ़े नौ इंच पर आया है। अब हमें क्या करना है, हम इसकी कटिंग कर देंगे। सो अब हमें क्या करना है फ्रेंड, हम बॉटम पार्ट की लेंथ लेंगे। तो इसकी लेंथ जो ले रही हूँ वो साढ़े सत्ताईस इंच पर ले रही हूँ। उसमें से आधा इंच ऊपर की तरफ सिलाई में आएगा और एक इंच हमारा नीचे की तरफ फोल्ड हो जाएगा। तो टोटल बॉटम पार्ट जो बनकर तैयार होगा वो छत्तीस इंच पर होगा। उसमें से दो इंच हमें प्लस करना है, दो इंच का हमारा बेल्ट बनकर तैयार होगा। तो टोटल बॉटम पार्ट जो बनकर तैयार होगा वो अड़तीस इंच पर तैयार होगा। दो इंच हमें प्लस कर देना है छत्तीस में, तो हो जाएगा अड़तीस इंच। तो यहाँ पर हमें साढ़े सत्ताईस इंच पर मार्जिन लगा देना है। इस प्रकार से इस टेबल को घुमाते हुए हमें मार्जिन लगा देना है यहाँ पर साढ़े सत्ताईस इंच पर। यहाँ पर पूरे में हमें साढ़े सत्ताईस इंच पर मार्जिन लगा देना है।
सो आप देख सकते हैं फ्रेंड, हमारा मार्जिन हो चुका है। जिस प्रकार से मैंने आपको बताया है उसी अकॉर्डिंग हमें मार्जिन लगा देना है। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। जिस प्रकार से मैंने मार्जिन लगाया है उसी अकॉर्डिंग हमें इसकी कटिंग कर देनी है। सो आप देख सकते हैं फ्रेंड, जिस प्रकार से मैंने आपको बताया था अंब्रेला स्कर्ट की कटिंग करना, उसी अकॉर्डिंग मैंने इसकी कटिंग कर दी है। और आप इसका घेर भी देख सकते हैं, ढाई मीटर में हमारा घेर भी बहुत अच्छी तरह से बन चुका है। सो फ्रेंड, अंब्रेला स्कर्ट की कटिंग हमने कर दी है। अब हम इसकी stitching करेंगे। तो सबसे पहले हम बेल्ट को तैयार करेंगे। सो फ्रेंड, बेल्ट की जो चौड़ाई रखी है वो मैंने चार इंच पर रखी है। बेल्ट की चौड़ाई मैंने चार इंच पर रखी है और बेल्ट की लंबाई मैंने अंब्रेला स्कर्ट के बराबर रखी है। जितनी आपके अंब्रेला स्कर्ट में कमर की लंबाई हो उतनी हमें बेल्ट में लंबाई रखनी है। सो आप देख सकते हैं मैंने कमर में दोनों की लंबाई इक्वल रखी है। उसके बाद हमें क्या करना है, हम एक पार्ट में एक पार्ट को हटाएंगे, बैक पार्ट को हटाएंगे और फ्रंट पार्ट में हम बेल्ट को अटैच करेंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना है, बॉटम पार्ट को हम सीधी साइड की तरफ रख लेंगे और बेल्ट को भी हमें इसके ऊपर सीधी साइड की तरफ रख देना है और इस प्रकार से यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। इस प्रकार से सीधी साइड की तरफ रख देंगे और सिलाई लगा देंगे। सो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, जिस प्रकार से मैंने आपको बताया था बेल्ट को स्टिच करना, उसी अकॉर्डिंग मैंने बेल्ट को स्टिच कर दिया है। जिस प्रकार से हमने फ्रंट पार्ट को तैयार किया है उसी अकॉर्डिंग हमें बैक पार्ट को तैयार कर लेना है। सो आप देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने बैक पार्ट को भी तैयार कर लिया है। बेल्ट को हम किस प्रकार से तैयार करेंगे वो मैं आपको सिलाई मशीन पर तैयार करना बताऊंगी। जैसे कि मैंने आपको बताया था फ्रेंड, दो इंच का हमारा बेल्ट बनकर तैयार होगा। तो दो इंच पर हमारा बेल्ट बनकर तैयार होगा। उसके बाद हमें क्या करना है, आधे इंच की दूरी पर इसको बेल्ट को इस प्रकार से एक साइड की तरफ फोल्ड कर देना है। आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। आप ध्यान रखिए फ्रेंड, ये सिलाई हमें एक साइड की तरफ लगानी है दोनों पार्टों में, दोनों साइड की तरफ नहीं लगानी है। एक साइड की तरफ डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। सो आप देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने सिलाई लगा दी है। इसी अकॉर्डिंग हमें बैक पार्ट को तैयार करना है। उसके बाद हमें क्या करना है, बेल्ट को आधे इंच की दूरी पर अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे इस प्रकार से। और जो हमारी, जो हमने बॉटम पार्ट में बेल्ट को अटैच किया था उस सिलाई पर हम इस प्रकार से फोल्ड करते हुए इसको रख देंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे।
और बेल्ट की चौड़ाई हमें दो इंच पर रखनी है। आप चाहें तो पहले इंच टेबल से भी नाप सकते हैं।
और यहाँ पर हमें पूरे में बेल्ट में सिलाई लगा देनी है।
सो आप देख सकते हैं फ्रेंड, जिस प्रकार से मैंने फ्रंट पार्ट को तैयार किया है उसी अकॉर्डिंग हमें बैक पार्ट को तैयार कर लेना है। सो आप देख सकते हैं फ्रेंड, जिस प्रकार से मैंने आपको बताया था फ्रंट पार्ट को तैयार करना, उसी अकॉर्डिंग हमें बैक पार्ट को तैयार कर लेना है। उसके बाद हमें क्या करना है, इन दोनों पार्टों को एक दूसरे से अटैच करेंगे। तो बैक पार्ट के ऊपर फ्रंट पार्ट को हम सीधी साइड की तरफ रख देंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। देखिए इस प्रकार से दोनों पार्टों को एक दूसरे के ऊपर सीधा रख देंगे। सो फ्रेंड, यहाँ से हमारी डोरी आएगी, यहाँ से हमारी डोरी आएगी, वहाँ पर हमें सिलाई लगे नहीं लगानी है। इस प्रकार से हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। जहाँ से हमारी डोरी आएगी वहाँ पर हमें सिलाई नहीं लगानी है। इस प्रकार से हम बॉटम पार्ट में नीचे तक सिलाई लगा देंगे। सो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, जिस प्रकार से मैंने आपको बताया था यहाँ पर सिलाई लगाना, उसी अकॉर्डिंग मैंने दोनों पार्टों में एक दूसरे से अटैच करते हुए यहाँ पर हमने सिलाई लगा दी है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड, हम बॉटम पार्ट को एक इंच की दूरी पर नीचे की तरफ फोल्ड करेंगे। इस प्रकार से एक इंच की दूरी पर फोल्ड करेंगे और चारों तरफ से यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। सो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, जिस प्रकार से मैंने आपको बताया था नीचे बॉटम पार्ट को एक इंच की दूरी पर फोल्ड करते हुए चारों तरफ से सिलाई लगाना, उसी अकॉर्डिंग मैंने सिलाई लगा दी है। सो फ्रेंड, मैंने यहाँ पर एक डोरी ली है, आप चाहें तो इसके अंदर इलास्टिक डाल सकते हैं, डोरी डाल सकते हैं। मैं डोरी डालूंगी। तो मैंने यहाँ पर एक डोरी ली है और सेफ्टी पिन की हेल्प से एक साइड की तरफ डालते हुए हमें डोरी दूसरी साइड की तरफ निकाल लेनी है। इस प्रकार से एक साइड की तरफ डालेंगे। सो आप देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने डोरी को एक साइड की तरफ डालते हुए दूसरी साइड की तरफ निकाल लिया है। सो फ्रेंड, मेरी जो अंब्रेला स्कर्ट है वो बनकर तैयार हो चुकी है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर एक वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। So thank you friend.